कि आज में बताओंगी आज रेसिपी ने बतारिए यूज टिप बतारियों में ये केन दोने आप सबके घर में हम सबके घर में केन रहते या ओयल केंट ज़्यादा ऑइल लग जाने कि वाज़े से बहुत खराब हो जाते इसको हम एक सिंपल तरीका से दोएंगे इसके लिए मैं 2 टेबल स्पून घ्योंका आटा ले ली घ्योंका आटा को हम अच्छे से थोड़ी देर यह कैन को अपलाई करके रखेंगे थोड़ी देर हम कैन को ऐसा अप्लाई करके रख दे लेंगे ग्यों का अटा इससे पूरा ऑईल पूरा आ जाता ये कैन के अपर जितना भी ऑईल लगा वो आटा पूरा खीच लेता इसको ऑईल पूरा इसके बाद जल्दी क्लीन हो जाता ज्यादा लगण लेते बैठने की ज अच्छी दिखी तो कमेंथ में बताइए को ऑ अप्लै करके las令 गेंगे अंदर भी ठोडा डालेंगे अच्छे से क्लीन हो जाता ये हिए थोड़ी देर हम इसको अंदर बाहर सब आप्लाई करके रख दींगे पूरा ओल आजाता ये आटे से इसके बाद हम वाश करेंगे इसको पांस से दस मिनिट हम इसको हम आटा लगा के रगजिए पूरा ऑईल आगे इसके उपर से अब हम इसको वाश करके साबुन से दोलेंगे बहुत इजी मेथड है आप लग भी एक बार ट्राय कीजिए बहुत जल्दी क्लीन हो जाते हैं और जल्दी क्लीन हो जाते हैं या प्लास्टिक के बॉटल में भी दालते हैं उसको भी आप लग क्लीन कर सकते हैं यह जल्दी क्लीन हो जाता अब हम इसको वाश कर लेंगे एक बार पानी से वाश करेंगे इसको हम वाश करेंगे बाद मैं आप लगां को बताऊंगी मैं एक जल्दी क्लीन हो जाता है देखो एक सेड में पानी से खली पोचली में इसको बहुत जल्दी चले गया ऑईल पूरा इसके उपर का अब हम इसको पूरा दोलेंगे अच्छे से क्लीन हो गया यह कैम कुछ भी ऑईल नहीं है इसके उपर अब आटे से बहुत अच्छा क्लीन हो गया यह कैन आप लग भी एक बार यह टिप ट्राइ कीजिए बहुत जल्दी क्लीन हो जाते कैन ओईल कैन इसको मैं साबुन ने लगए खाले आटे से बॉश करी में साबुन भी लगा ले सकते एक बार और अच्छा क्लीन होना बले तो तेल पूरा चले गया इसका अगर आप लगां को मेरी यह टिप पसंद आरे तो लाइक शेर और हमारे चैनल पर पहली बार आये तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अच्छे ची डिशेस के लिए शुक्रिया थैंस पर वाचिंग अल्ला आफिस